ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली एक बारह दो हजार तेईस। मीठे बच्चे, इस पाठशाला में आने से तुम्हें प्रत्यक्ष फल की प्राप्ति होती है। एक एक ज्ञान रत्न लाखों की मिल्कियत है जो बाप देते हैं। प्रश्न, बाबा जो नशा चढ़ाते हैं वह हल्का क्यों हो जाता है? नशा सदा चढ़ा रहे उसकी युक्ति क्या है? उत्तर, नशा हल्का तब होता है जब बाहर जाकर कुटुंब परिवार वालों का मुख देखते हो। नष्टो मोहा नहीं बने हो, नशा सदा चढ़ा रहे। उसके लिए बाप से रूह रिहान करना सीखो। बाबा हम आपके थे, आपने हमें स्वर्ग में भेजा, हमने इक्कीस जन्म सुख भोगा, फिर दुखी हुए। अब हम फिर से सुख का वर्षा लेने आए हैं। नष्टो मोहा बनो तो नशा चढ़ा रहे। गीत मरना तेरी गली में। ओम शांति। यह किसके बोल सुने? गोप गोपिकाओं के। यह किसके बोल सुने? गोप गोपियों के। किसके लिए कहा? परमपिता परमात्मा शिव बाबा के लिए। नाम तो जरूर चाहिए नाम। कहते हैं बाबा आपके गले का हार बनने के लिए जीते जी हम आपके बनते हैं। आपको ही याद करने से हम आपके गले का हार बनेंगे। रुद्रमाला तो प्रसिद्ध है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, बाप ने समझाया है सब आत्माएं रुद्र की माला हैं, यह रूहानी झाड़ है। दूसरी पॉइंट, अभी तुम बच्चे जानते हो कि यहाँ वह ज्ञान नहीं कि परमात्मा सर्वव्यापी है। यदि इनमें भी परमात्मा हो तो फिर इनको परमात्मा नमा कहा जाए। शरीर में होते परमात्मा नमा नहीं कहते। तीसरी पॉइंट, भगवान वाच। इस समय सभी मनुष्य मात्र आसुरी स्वभाव वाले हैं, उनको देवी स्वभाव वाला बनाने गीता का भगवान आते हैं। उस बाप के बदले बच्चे का नाम डाल दिया है। चौथी पॉइंट, यहाँ तो सबसे नष्टो मोहा होना पड़े, नहीं तो बाबा सर्विस पर जाने के लिए कभी नहीं कहेंगे। बाबा कहते मैं तो नष्टो मोहा हूँ, किसी चीज़ में मोह क्यों रखूँ, मैं कोई गृहस्थी थोड़ी हूँ। पांचवी पॉइंट, तुम बच्चे जानते हो बरोबर इस भंभोर को आग लगनी है, विनाश में देरी थोड़ी ही लगती है। तुम कहाँ भाषण करते हो तो समझाते हो कि आकर बेहद के बाप से वर्षा लो, हद के बाप से हद का वर्षा मिलता है। छठवीं पॉइंट, पुरुषार्थ फिर भी करते रहना है। छोटे छोटे दीपकों को तूफान हिला देंगे। खिवैया तो सबका एक बाप ही है। कहावत भी है, नैया मेरी पार लगाओ। ड्रामा की भावी ऐसी बनी हुई है। सातवीं पॉइंट, बाबा हम आपके थे, आपने स्वर्ग में भेजा था, इक्कीस जन्म राज किया, फिर तिरसठ जन्म दुख पाया। अब हम आपसे वर्षा लेकर ही छोड़ेंगे। बाबा आप कितने अच्छे हो, हम आपको आधा कल्प भूल गए थे। बाबा कहते यह तो अनाज बना बनाया ड्रामा है। आठवीं पॉइंट, बाबा हम सर्विस पर जाएं तो बाबा कहेंगे अगर तुम नष्टो मोहा हो तो मालिक हो, जहाँ चाहे जाओ, मूछते क्यों हो, मालिक हो, अंधों को राह बतानी है। नवीं पॉइंट, बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनो, अर्थात अपने को अशरीरी समझो, अशरीरी समझो। बेहद का बाप तुमको इक्कीस जन्मों का वर्षा देते हैं। दसवीं पॉइंट, ब्रह्मा को ही प्रजापिता कहा जाता है, तो उस बेहद के बाप से आकर वर्षा लो। यह बातें समझाने में लज्जा की, की तो कोई बात नहीं है। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट, ब्रह्मा बाप समान त्याग में नंबर आगे जाना है। रुद्र के गले का हार बनने के लिए जीते जी बलिहार जाना है। दूसरी पॉइंट, सर्विसेबल बनने के लिए नष्टो मोहा बनना है, अंधों को राह बतानी है। वरदान, मन की खुशी द्वारा बीमारियों को दूर भगाने वाले एवं हेल्दी भव। कहा जाता मन खुश तो जहान खुश। मन की बीमारी से शरीर भी पीला हो जाता है। मन ठीक होगा तो शरीर का रोग भी महसूस नहीं होगा। चाहे शरीर बीमार भी हो तो भी मन तंदुरुस्त है, क्योंकि आपके पास खुशी की खुराक बहुत बढ़िया है। यह खुराक बीमारी को भगा देती है, भुला देती है। तो मन खुश, जहान खुश, जीवन खुश, इसलिए एवल हेल्दी हो। स्लोगन बाबा ने आज दिया है, समय के महत्व को जान लो तो सर्व खजानों से संपन्न बन जाएंगे। ओम शांति।